हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों आज के वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो के अंदर हम लोग यहाँ पर जानने वाले हैं हमारा जो यहाँ पर फ्रेंड लिस्ट है, ठीक है। इस फ्रेंड लिस्ट के अंदर जितने भी हमारे फ्रेंड हैं, ओके, आ, ये लोग जिस क्लान पे है हैं, आप लोग उस क्लान के अंदर किस तरीके से जा सकते हो। अगर आपका कोई क्लान नहीं है तो आप लोग जो है उस क्लान के अंदर किस तरीके से जा सकते हो, वही तरीका जो है मैं आप लोगों के साथ यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर हमारे चैनल के अंदर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल बेल आइकन पे प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट करो, ताकि मैं जब भी इस तरीके की वीडियो लाता रहूँ वो सारा नोटिफिकेशन जो है आप लोगों तक इंस्टेंट आता रहे, ठीक है। तो चलिए सिंपली हम लोग देखते हैं। तो देखिए अगर मैं यहाँ पर क्लान के ऊपर क्लिक करता हूँ तो मैं यहाँ पर कोई भी क्लान के अंदर नहीं हूँ, देख सकते हो यहाँ पर। तो मैं अपना यहाँ से क्लान भी क्रिएट कर सकता हूँ, लेकिन मैं यहाँ पर क्रिएट नहीं करूँगा। मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाने वाला हूँ अपने फ्रेंड लिस्ट के अंदर से आपको किस क्लान पे जाना है, ठीक है। मतलब याद ये देखिए यहाँ पर आ, <clears throat> ये मेरा एक फ्रेंड लिस्ट के अंदर है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। सिंपली आपको क्या करना है, प्लेयर प्रोफाइल जो है यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये वाला, तो आपको इसके ऊपर जाना है प्लेयर प्रोफाइल के ऊपर, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करना है, आपको जो है यहाँ पर एक बार टैप करना है इस जगह पे, ठीक है। तो चलिए मैं टैप करता हूँ। टैप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए मेरे पास यहाँ पर क्लान दिखाई दे रहा है। ये जो है दोस्तों ये क्लान है, ठीक है। आ, ये कुछ आ, अमी अखोमिया करके कुछ एक आ, क्लान का नाम है, देख सकते हो। ये यहाँ पर एक मेंबर है क्लान के अंदर, ये जो प्लेयर है ये क्लान के अंदर मेंबर है। तो मुझे अगर इस क्लान के अंदर जाना है तो मुझे क्या करना है, सिंपली यहाँ पर जो अप्लाई का बटन यहाँ पर दिखाई दे रहा है, सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हम उस क्लान के अंदर एंटर कर जाएंगे। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ करके, ठीक है। तो मुझे एक क्लान के अंदर ऐड होना है, तो मैं चलता हूँ अपने फ्रेंड लिस्ट में। तो ये वाला देखिए, तो मैं यहाँ पर चलता हूँ प्रोफाइल के अंदर। तो देखिए उसी प्रकार से आपको यहाँ पर एक बार टैप कर देना है कैरेक्टर नेम के ऊपर, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए ये एक क्लान है माई I am official का, ठीक है। तो मैं इसके अंदर ज्वाइन करूँगा तो मुझे क्या करना है, सिंपली यहाँ पर अप्लाई के ऊपर क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हो या फिर आप इस क्लान के नेम के ऊपर क्लिक कर दो, यहाँ पर आप लोगों को क्लान का डिटेल्स दिख जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो क्लान का लेवल भी यहाँ से दिख जाएगा। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप रिक्वेस्ट भी सेंड कर सकते हो। तो मैं यहाँ से अप्लाई करता हूँ, ठीक है, एक मिनट, ओके। तो जैसे यहाँ पर अप्लाई पे क्लिक करोगे तो आप डायरेक्ट यहाँ पर आ जाओगे। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर रिक्वेस्ट पे क्लिक कर देना है। तो देखिए मैं यहाँ पर क्लान के अंदर ज्वाइन हो चुका हूँ। तो ये क्लान जो है ओपन था, तो इसलिए मैंने जैसे ही रिक्वेस्ट किया तो यहाँ पर डायरेक्टली मैं आ चुका हूँ और क्लान के अंदर मैं यहाँ पर ज्वाइन हो चुका हूँ, ठीक है। ये देखिए, अगर दोस्तों आप लोगों का मतलब क्लान यहाँ पर ओपन नहीं है, ठीक है, तो आपका क्या होगा, एक रिक्वेस्ट चला जाएगा जो क्लान का लीडर होगा उसके पास, वो जैसे ही आपको अप्रूवल देगा तो उसके बाद जो है आप लोग क्लान के अंदर मतलब एंटर कर जाओगे, ठीक है। तो ये छोटा सा फंडा है जिससे कि आप लोग यहाँ पर बहुत बड़े ही आराम से यहाँ पर मतलब क्लान के अंदर, किसी के भी क्लान के अंदर यहाँ पर एंटर कर सकते हो। तो मैंने पिछले वीडियो में बताया था, आप जो है अगर किसी क्लान के अंदर हो तो उसे किस तरीके से छोड़ सकते हो, छोड़ने के बाद आप अलग क्लान पे किस तरीके से ज्वाइन हो सकते हो, ठीक है। ये वाला तरीका मैंने बताया था। तो अब इस वाले वीडियो में मैंने बताया आपका अगर फ्रेंड किस क्लान के अंदर है तो आपको अपने फ्रेंड लिस्ट से जाकर यहाँ पर क्लान के अंदर कैसे ऐड होना है। I hope कि दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया होगा हम जो है किस तरीके से यहाँ पर मतलब फ्रेंड लिस्ट से क्लान के अंदर जा सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप लोगों को अभी भी कोई दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं आपके कमेंट का हंड्रेड परसेंट रिप्लाई दूंगा। और कोई सवाल है तो मुझे पूछ सकते हो। अगर किसी भी टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करो, मैं आपके टॉपिक के ऊपर हंड्रेड परसेंट वीडियो लाऊंगा, ठीक है। तो बाकी दोस्तों वीडियो यहीं तक के लिए था, तो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर से बताना। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड our channel.